हेलो एवरीवन, मैं अरबी GENUINE Classes में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जो है पेपर सॉल्व करवाने वाला हूं। lab assistant 2018 का जो पेपर है उसको कंप्लीट यहाँ पर सॉल्व करवाऊंगा। जितने भी क्वेश्चन है 150 क्वेश्चन ऑफिशियल आंसर की आई थी उसके आधार पर यहाँ पर मैं सॉल्व करवा रहा हूँ। तो पूरे वीडियो को आप एंड तक देखना है। और आप ही की डिमांड थी, क्योंकि कल हमने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको कट ऑफ बताई थी कि 2018 के अंदर क्या कट ऑफ रही थी lab assistant की और इस बार क्या रह सकती है। तो हम पूरा एक पेपर का एनालिसिस कर रहे हैं कि किस टाइप का पेपर बन सकता है, एनसीईआरटी में से सवाल कितने आए हैं। तो आप पूरा वीडियो वॉच करें, एंड तक देखें।
तो यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन है। अगर क्वेश्चन नंबर यहाँ पर वन की हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर वन में मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। इस प्रकार के कभी भी क्वेश्चन आए कि सही युग्म सुमेलित कीजिए, तो आप एक या दो ऑप्शन अगर आपको पता है कि भाई शीतला माता का क्या हो जाएगा, यहाँ पर चाकसू जयपुर हो जाएगा, जीर्ण माता का सीकर हो जाएगा, तो आप आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, राजस्थान के कौन से क्षेत्र में चैत्र शुक्ल पाँच को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है? तो नाथद्वारा। ये एक या दो एग्जाम में आया हुआ है तो सबको पता है भाई इसका आंसर नाथद्वारा होगा। पहली बार ये राजस्थान के एक आरएस का पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था। संत पीर शाह अली और तुनक गिर ने 400 साल पहले मेवाड़ में किस ख्याल की रचना करी? इसका राइट आंसर है तो ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक राजस्थान का मंदिर सही सुमिलित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर करणी माता देशनोक। ये बड़ा आसान सवाल है। क्वेश्चन नंबर पांच की यहाँ पर बात करें, राजस्थान में अजमेर के विलय के समय वहां का मुख्यमंत्री कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हरिभाऊ उपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, निम्न में से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का वो हो जाएगा जय जयदयाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वीर सतसई बलव दिवास या राम रंजाट के लेखक है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सूर्यमल मिश्रण। इसको आप वीर सतसई से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रहा, बागोर भीलवाड़ा जिले की नदी के कांठे पर स्थित है, तो कोठारी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, मेनाल में जो शिव मंदिर है सोलेश्वर शिव मंदिर, इसका निर्माण किस चौहान शासक ने करवाया था? तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का option C Prithviraj second. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा मंडोर के प्रति आरोप इतिहास की जानकारी देता है? तो घटियाला अभिलेख इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा, निम्न में से कौन से शासक ने अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किए? तो जो राइट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पर रणथंभौर के राव सुरजन हाडा। मैं आपको इसलिए ये फास्ट पढ़ा रहा हूँ क्योंकि आपको एक आइडिया लग जाए, ये क्वेश्चन आए थे, इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, मैं इसकी आंसर की भी साथ में आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा महल की पहली मंजिल का नाम क्या था? तो सभी को इसका आंसर आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो आंसर है प्रताप मंदिर हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफीम से संबंधित रॉयल कमीशन इनमें से किस वर्ष राजस्थान में आया था? तो इसका जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर तेरह का वो हो जाएगा ऑप्शन बी अठारह सौ तिरपन। बेगू किसान आंदोलन ये आप सभी को पता है रामनारायण चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगत आंदोलन किसके द्वारा आरंभ किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पर गुरु गोविंद गिरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा, मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के साथ विलीनीकरण के लिए तैयार था? तो इसका जो राइट आंसर है 16 का वो हो जाएगा यहाँ पर धौलपुर। क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें, मई 1947 को कालीबाई अपने अध्यापक को मुक्त करने के दौरान पुलिस की गोलियों द्वारा भून दी गई, वह किस जिले की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर डूंगरपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की पहली महिला कौन थी? तो आप सभी को बताएं अंजना देवी चौधरी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन 20, इसमें जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात करें तो राजस्थान के किस गढ़ को धारदारगढ़ के नाम से जाना जाता है? तो आप सभी को पता है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो चौमुखागढ़ हो जाएगा। अगर हम बात करें चांद बावड़ी कहाँ पर है तो ये कहाँ पर हो जाएगी आपके आभानेरी के अंदर। राजस्थान के किस संत को रामानंद के शिष्य के अपने राज्य में त्याग कर कुंडली मंडली में शामिल हुए? तो इसका जो राइट आंसर है यानी क्वेश्चन नंबर जो यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन थोड़ा ये 18 था तो 18 के बाद में यहाँ पर आपका 19 20 21, तो क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें तो यहाँ पर पीपा जी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 की यहाँ पर बात कर लेते हैं, लोक देवता गोगा जी के थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे पाए जाते हैं? तो आप सभी को पता है खेजड़ी इसका राइट आंसर होगा। कुदरत सिंह किस हस्तकला महारत के लिए पद्मश्री से अलंकृत किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 23 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी मीनाकारी कला। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुद, कुदरत सिंह को ही हस्तकला में महारत के लिए पद्मश्री ये वापस से रिपीट हुआ है, ये हो जाएगा आपका मीनाकारी कला। क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। 24 की बात करें तो मोहम्मद शाह और साहिब राम किस राजस्थानी चित्रकला शैली के लिए प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो इसका जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 24 का ये हो जाएगा ऑप्शन ए यानी जयपुर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें, दादू और उसके शिष्यों की रचनाएं अधिकतर किस भाषा में की जाती हैं? तो राइट आंसर है 25 का ऑप्शन बी ढूंढाड़ी में। ठीक है, next question 26, state of forest report के आधार पर, यानी 2017 की जो रिपोर्ट थी, अभी ये करंट अफेयर्स का आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, अगर 2022 में आपका पेपर हो रहा है तो उसी के आधार पर आपका नया क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। यानी जो आपकी यहाँ पर जो इकोनॉमी सर्वे है या जो आपका फॉरेस्ट रिपोर्ट है वो उससे क्वेश्चन बन सकता है। तो यहाँ पर जो 26 का राइट आंसर है वो हो जाएगा 38.11। शेरगढ़ वन्य जीव क्षेत्र, शेरगढ़ कहाँ पर है? तो ये तो आपको पता होना चाहिए शेरगढ़ कहाँ पर है, यहीं से आप पहचान सकते हैं, 12 के अंदर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ही रहा 28, 28 की अगर हम बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा बांस, क्योंकि हरा सोना किसे कहते हैं? बांस को कहते हैं। ओजोन दिवस, ये तो साइंस वालों को सबको पता होता है कि भाई ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, तो 16 सितंबर इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। और लास्ट वाला जो क्वेश्चन है ब्लू बेबी सिंड्रोम, ये भी सबको पता रहता है, इसका नाइट्रेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 30 का नाइट्रेट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में थार मरुस्थल से प्रवाहित क्षेत्रफल व जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा 61 और जनसंख्या 40%। राजस्थान ऊंट का वैज्ञानिक नाम, वैज्ञानिक नाम आपको आने चाहिए क्योंकि आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होना चाहिए साइंटिफिक नेम क्या है। तो यहाँ पर 32 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, स्थिरता के विकास, स्थिरता के साथ विकास आत्मनिर्भरता किस योजना का लक्ष्य था, कौन सी पंचवर्षीय योजना थी, फाइव ईयर प्लान था? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। सोम कमला अंबा, ये काफी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, वो आपका डूंगरपुर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से हनुमानगढ़ व चूरू जिलों के लिए जल का स्रोत है, तो कौन सी लिफ्ट नहर है? ये आईजीएनपी में से क्वेश्चन पूछा गया है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना में से क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा 35 का हो जाएगा कुंभाराम लिफ्ट नहर। तो राजस्थान जी के ज़्यादा टफ भी नहीं पूछी जाएगी, तो ज़्यादा ईजी भी नहीं आएगी, मॉडरेट क्वेश्चन आएंगे। तो आप अगर लक्ष्य को पढ़ लेते हो ढंग से तो उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाने वाला है, मैं पहले ही आपको बता देता हूँ। 36 की यहाँ पर बात करें, राइट आंसर ऑप्शन ए। काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जिनकी जो है राजस्थान जी के बहुत अच्छी है, तो यहाँ पर बहुत अच्छा स्कोर करेंगे आप 2022 के अंदर जो आपका पेपर होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 37 की बात करें, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तांबा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, मतलब गलत बताना है आपको, नॉट करेक्टली मैच्ड बताना है आपको। तो यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा 38 का, 38 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी डूंगरपुर, और इसमें बाणगंगा मोरेल हो जाएगा। कॉपेन वर्गीकरण, कॉपेन वाला क्वेश्चन आता ही आता है, चाहे पटवारी का एग्जाम हो चाहे ग्राम सेवक का हो, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत बनते हैं। तो कॉपेन वाला जो वर्गीकरण है इसको आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। 39 का जो राइट आंसर है वो ए डब्ल्यू हो जाएगा। राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में वार्षिक वर्षा अधिकतम विषमता पाई जाती है? ये आपका जैसलमेर है, जैसलमेर के अंदर ऐसा होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 40 का क्या हो जाएगा यहाँ पर सी ऑप्शन। राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्र निम्नलिखित में से मृदा पाई जाती है, कौन सी मृदा, किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो भाई जो राइट आंसर है एरिडोसोल या entisol, option A. A. Next question है आर्थिक समीक्षा, मैंने बताया इकोनॉमी सर्वे आपसे पूछा जाएगा तो एक बार पढ़ लेना, जो नया वाला इकोनॉमी इकोनॉमी सर्वे है उसको आप लोग देख लेना, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है 42 का वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कामधेनु नदी किसे कहते हैं? तो ये आपको पता होना चाहिए। 43 का जो आंसर है वो हो जाएगा चंबल, क्या हो जाएगा चंबल। राजस्थान में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक, ये भी बड़ा आसान सवाल है और यहाँ पर 44 का आंसर है गंगानगर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडक्लिफ रेखा में राजस्थान का विस्तार। रेडक्लिफ की बात करें, आप सभी को पता है कि पाकिस्तान और भारत को जोड़ने वाली ये रेखा है, तो रेडक्लिफ रेखा की अगर विस्तार की बात करें इन चारों ऑप्शन में से क्या ठीक होगा, तो राजस्थान से टच में कौन सा है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा 45 का ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान का देशांतर विस्तार क्या होगा, तो 46 का यहाँ पर हो जाएगा आपका option A. Next question, Radcliffe रेखा का राजस्थान विस्तार ये वापस से 45 में ऑप्शन ए हो जाएगा, 46 में क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें सेवन की, 47 की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन बी आएगा आपका, क्योंकि शेर, ठीक है ना, तो शेर चोटी जो है उसकी आपको बतानी है ऊंचाई कितनी होगी। सबसे जो लंब सबसे ऊंची चोटी है वो होती है आपकी गुरुशिखर, जिसकी ऊंचाई है 1722 मीटर, उसके बाद में शेर पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर हो जाएगी। राजस्थान के निम्न जिलों में से कौन से एक जिले में अरावली पहाड़ी का विस्तार नहीं है? अरावली सबसे प्राचीन पहाड़ियों में से एक है, इसका विस्तार किस जिले में नहीं है? 48 की अगर हम यहाँ पर बात करें तो मैं आपको इसको अभी छोड़ता हूँ क्योंकि इसको छोड़ा गया था तो इसको हम छोड़ देते हैं। फुलवारी की नाल कहाँ पर है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर उदयपुर। ये बड़ा आसान सवाल है, उदयपुर में फुलवारी के नाल है। तो 49 में क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। 50 की बात करें, 50 में क्या आ जाएगा, तो 50 में यहाँ पर जो है ऑप्शन सी आ जाएगा, नाक पानी अरावली दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो यदि आप एसएससी एग्जाम, बैंक, रेलवे जैसे जनरल कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप अनअकैडमी से आप जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप कैसे जुड़ पाएंगे और रेगुलर फ्री स्पेशल क्लास और प्लस क्लास ले पाएंगे। तो सबसे पहले आपको भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप अनअकैडमी को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद रजिस्टर करें, साइन इन करें अपने मोबाइल नंबर से। उसके बाद में कैटेगरी सेलेक्ट करें। सबसे पहले आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी एसएससी नॉन टेक्निकल। सेलेक्ट करने के बाद में जो है आप फ्री स्पेशल क्लास में जाए और मेरा नाम सर्च करें अरविंद कुंडारा। आप मुझे वहां पर फॉलो कर लें। अगर आपको किसी और एजुकेटर से पढ़ना है तो उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं और उनकी क्लास भी ले सकते हैं। फॉलो करने के बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, रेगुलर मेरी क्लासेज हो रही हैं, प्लस में भी क्लासेज हो रही है, फ्री में भी क्लासेज हो रही है। मेरी फ्री स्पेशल क्लास मॉर्निंग में सुबह आठ बजे होती है, उसके बाद में ग्यारह बजे होती है और उसके बाद में शाम को आठ बजे और साढ़े नौ बजे क्लास होती है, जिसमें मैं आपको जो है जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़ा रहा हूं। तो अगर आपको जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़नी है, आपको प्रैक्टिस करना है और वहां पर आना है तो आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं। तो आज शाम को आठ बजे शानदार लाइव क्लास होने वाली है, सभी विद्यार्थी क्लास में जुड़ जाइए। शानदार टॉपिक्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, तो क्लास में सभी विद्यार्थी जुड़ जाइए। क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी। और अपकमिंग सभी क्लासेस पाने के लिए आप मुझे फॉलो कर लीजिए। मेरी प्रोफाइल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। आप सभी लोग जुड़िए, फ्री क्लास है, कोई विद्यार्थी आ सकता है और पढ़ सकता है। अगर आप जनरल कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं, वहां पर बहुत सारे फीचर्स हैं, आपको पोल दिए जाएगा, आपकी रैंक आएगी, तो सभी लोग जुड़ जाइए।
प्रक्रिया जिसमें एल्कोहल का मिश्रण होता है, तो जीके कंप्लीट हो गई है। 50 क्वेश्चन आपके जीके के थे, जिसमें राजस्थान जीके और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन थे, ठीक है ना। अब यहाँ से जो है बायोलॉजी स्टार्ट हो रही है आपकी। प्रक्रिया जिसमें एल्कोहल का निर्माण होता है, इसका जो राइट आंसर है 51 का वो हो जाएगा ऑप्शन डी अवायवीय श्वसन। कनाडा बाल्सम एक माउंटिंग एजेंट को स्थायी स्लाइड के लिए प्रयोग किया जाता है, एक जाति से प्राप्त होता है। कौन सी जाति से प्राप्त होता है? तो 52 का जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए एबिस। भूस्तरीय होता है किस प्रकार का स्तंभ है, स्टीम है, तो इसका जो राइट आंसर है 53 का वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, रोजी क्या है? तो रोजी आप सभी को पता है कि ट्रांसजेनिक है। अब ट्रांसजेनिक बकरी है, गाय है, क्या है ये? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 54 का, ये एक गाय है, ठीक है। लीची का खाने योग्य भाग बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एरिल होता है, क्या होता है? एरिल, ठीक है। गेहूं में 100 परागकण प्राप्त करने हेतु न्यूनतम अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होती है, तो 56 का जो आंसर है वो हो जाएगा 25, क्या हो जाएगा? 25। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्ण सक्रियता शब्द प्रतिपादित किया, काफी अच्छा क्वेश्चन आया था ये, और 57 का राइट आंसर यहाँ पर मॉर्गन, क्या हो जाएगा? T H Morgan. साधारणतः मूसला मूल पाई जाती है, ये आपके जो होगी एंजियोस्पर्म में होगी, जिम्नोस्पर्म, डाइकोट, मोनोकोट, तो जो 58 का राइट आंसर है वो हो जाएगा द्विबीजपत्री यानी डाइकोट्स, ठीक है ना। रोडोफाइसी का संचित उत्पाद है, राइट आंसर हो जाएगा इसका रोडोफाइसी का फ्लोरिडियन स्टार्च हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, पोमेला अवस्था पाई जाती है और इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा क्ले, क्लेमाइडोमोनास, ठीक है ना। सेब नाशपाती का खाने योग्य भाग क्या होगा? तो इस प्रकार के दो सवाल आए, एक तो लीची का आया, एक यहाँ पर सेब और नाशपाती का आया, तो 61 का जो आंसर है वो हो जाएगा आपका पुष्पासन, ठीक है। जैविक विविधताओं का सम्मेलन सबसे पहले जो अर्थ समिट हुआ था, काफी अच्छा सवाल है, पर्यावरण में से पूछा गया, तो 62 का यहाँ पर आंसर हो जाएगा option B, Rio de Janeiro 1992 Brazil.
चाय का लाल किट रोग, ये भी बड़ा आसान सवाल था और जो पढ़ के गए थे वो इस आंसर को कर दिया था। ग्रीन सवाल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ग्रीन एल्गी। ज्वार के फल को क्या कहते हैं? जो ज्वार का फल होता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं यहाँ पर कैरियोप्सिस, ठीक है ना। शब्द बायोजिनोसिस किसने प्रतिपादित किया? जो बायोजिनोसिस शब्द था ये किसने प्रतिपादित किया? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option B, Carl Moebius. Next question, gibberellin का पृथक किया, एक हार्मोन है, प्लांट हार्मोन होता है, आप सभी को पता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा राइट आंसर? ऑप्शन बी, कवक, ठीक है। उपकरण जिसके द्वारा पेड़ के तने का व्यास मापा जाता है, ये आपका क्या हो जाएगा? डेंड्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, मानव अपरा, अपरा यानी प्लेसेंटा द्वारा निष्कासित हार्मोन के संबंध में सही क्रम, बहुत अच्छा सवाल है। और 68 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंत्रिका आवेग के प्रेक्षण के समय पुनः ध्रुवण की क्रिया होती है, आपको पता है इसमें पोटेशियम और सोडियम ही होगा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पोटेशियम। तो कौन सा होगा 69 में? ऑप्शन सी, पोटेशियम के बही प्रवाह। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव मस्तिष्क कथन का सही, आपको बताना है कि ह्यूमन ब्रेन के अंदर कौन सा स्टेटमेंट ठीक है, चार ऑप्शन में से, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए, मध्य मस्तिष्क में दो द्विक पालियां उपस्थित। क्वेश्चन नंबर 71 का आंसर बताइए आप लोग। तो विभिन्न तीव्रता की ध्वनि को विभेदीकृत कर्ण के किस भाग द्वारा किया जाता है? इसका जो राइट आंसर था वो था 71 का ऑप्शन सी, आधारी कला। रेखित पेशी के लिए जब एक संकुचित होता है तो कौन सा कथन सही नहीं है ये पूछा गया था, तो इसमें सही नहीं है, 72 में ऑप्शन ए सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राणी कोशिका में आरएनए की प्रचुरता, आरएनए बहुत अच्छा टॉपिक है और इसके प्राणी कोशिका के अंदर कौन सा आरएनए पाया जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा 73 का option B, R RNA and transfer RNA. यहाँ पर जो है मेंडल के प्रयोग द्वारा द्विसंकरण, द्विसंकर संकरण में लक्षण पूर्वक अनुपात, ये बड़ा आसान सवाल था, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, nine ratio three ratio three ratio one, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा? 74 में ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा, यहाँ पर सिंड्रोम दे रखे हैं, आप सभी को पता है गुणसूत्र में उत्परिवर्तन की वजह से, गुणसूत्र में उत्परिवर्तन की वजह से सिंड्रोम वाली बीमारी होती है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि उत्तर चयन कीजिए जो सही नहीं है, गलत बताना है आपको, तो गलत कौन सा हो जाएगा? टर्नल, टर्नल वाला जो है गलत है, 75 में हो जाएगा ऑप्शन, 75 में जो है ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा समतापी प्राणियों का है? तो पता है आपको वेल हो जाएगा, कबूतर, चमगादड़, तो यहाँ पर 76 में ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मतलब जो बायोलॉजी आई थी वो ठीक आई थी, मतलब समझ में आ रहे थे क्वेश्चन, समझ में आ रहे थे, तो इसलिए कट ऑफ भी बहुत ज़्यादा गई, बट कोई पता नहीं है। 2016 का पेपर मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा, वहाँ पर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ थे, बच्चों को समझ में नहीं आ रहा था पेपर का लेवल, नीट लेवल से भी अच्छा था, ठीक है ना। 77 की यहाँ पर हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा एंजाइम भोजन में उपस्थित प्रोटीन का पाचन नहीं करता? अब बताओ, ये एंजाइम वाला सवाल बहुत आसान होता है, तो 78 का जो राइट आंसर हो जाएगा लाइपेज। क्या हो जाएगा? लाइपेज, क्योंकि प्रोटीन का पाचन नहीं करता है, किसका करता है? स्टार्च का। किसका करता है? स्टार्च का पाचन करता है, मंड का करता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 79 की बात करें, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये ब्रेन सॉरी ये ये आपका जो है हार्ट में से आया है, आपका जो हृदय है उसमें से क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये भी आसान है। नेक्स्ट, एंड्रोजन का स्रावण करती हैं, ये तो आपको बताइए लैंडिंग कोशिकाएं करती हैं, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम यहाँ पर बात करें, देखो ये क्वेश्चन था आपका 81, अच्छा 81 रह गया आपका, तो 81 की बात करें ऑप्शन बी आ जाएगा कि मनुष्य में जीवाणु रोग है। अब बताओ ये तो मतलब एक जनरल कंपटीशन में भी ये सवाल आ जाते हैं कि भाई जीवाणु से होने वाली बीमारी, वायरस से होने वाली बीमारी, तो टाइफाइड, प्लेग और टाइफस, ठीक है ना, तो ये ट्रिक से आप लोग याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, समजात अंगों का सही सेट चयन कीजिए, तो 82 में right answer option A. Next question यहाँ पर हो जाएगा एनिलिडा मोलस्का की योजक कड़ी, एनिलिडा और मोलस्का को जोड़ने वाला कौन है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। मूंगा सिल्क किस कीट से प्राप्त होता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी। कुल मिला के अगर आप एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं ढंग से, आपने लाइन टू लाइन एनसीईआरटी को पढ़ा है तो आपके एक भी सवाल गलत नहीं होंगे, ठीक है ना। ये एक अच्छा सवाल था, ठीक है ना, एक न्यूमेरिकल टाइप सवाल है, और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 85 का वो दे रखा था यहाँ पर ऑप्शन बी 1.25, ठीक है। ब्रूस्टर का नियम क्या है, ये अच्छा सवाल था, और इसका जो राइट आंसर 86 का वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन 87 की बात करें, ये आपका दे रखा है एकल छिद्र फ्राउनहोफर विवर्तन, यदि छिद्र की चौड़ाई घटा दी जाए तो निकटवर्ती क्या होगा, तो यहाँ पर 87 में आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दूर रहोगे, ठीक है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम बामर श्रेणी, देखो स्पेक्ट्रम तो आना चाहिए अगर आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, फिजिक्स पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन बी एकदम ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब हाइड्रोजन परमाणु प्रथम उत्तेजित स्तर में होता है तो इसकी त्रिज्या मूल अवस्था की त्रिज्या की तुलना में होगी, तो भाई इसका जो राइट आंसर 89 का वो हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी चार गुना। क्या हो जाएगा, चार गुना। हाइड्रोजन परमाणु को अपनी निकटवर्ती अवस्था में उत्तेजित अवस्था में जाने के लिए आवश्यक ऊर्जा, कितनी ऊर्जा चाहिए, कितनी एनर्जी चाहिए, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 10.2, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ड्यूटीरियम नाभिक की बंधन ऊर्जा। ड्यूटीरियम क्या होता है आप सभी को पता है, एच वन टू, यानी ये हाइड्रोजन का समस्थानिक है, न्यूक्लियॉन इतना है इसका, तो नाभिक के लिए द्रव्यमान क्षति का मान क्या होगा, ये भी एक न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है। 91 का आंसर जो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी। बीटा रेडिएशन में बीटा रेडिएशन में इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होता है, तो यहाँ पर 92 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी कि नाभिक में न्यूट्रॉन की छह। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93 आप दे, आप देख पा रहे होंगे, और ये यहाँ पर दे रखा है कि भाई लिथियम है, और लिथियम ये परमाणु क्रमांक तीन परमाणु भार सात होता है, आप सभी को पता है। किसी कण से टक्कर की जाती है तो अल्फा कण उत्पन्न होता है, आपने पढ़ा होगा भाई अल्फा कण के बारे में, और ये प्रोटॉन होते हैं, एक्चुअली में क्या होते हैं, प्रोटॉन होते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन बी ठीक हो जाएगा, ठीक है। 94 की यहाँ पर बात करें तो 94 का आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी, देख लेना इसको सॉल्व करके। 95 की यहाँ पर हम बात करें तो ऑप्शन सी हो जाएगा आदर्श अचालक। एंड ये गेट में से सवाल आया जो अच्छा सवाल है, ये आपका जो एनसीईआरटी में जो इलेक्ट्रॉनिक्स वाला चैप्टर है उसमें से पूछा गया लॉजिक गेट, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 96 का और गेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 97, 97 एक अच्छा सवाल था कि दरवाजों के दरवाजों में हैंडल दरवाजे के कब्जों से अधिक दूरी पर दूरी पर भारी किनारे पर लगाए जाते हैं, ऐसा क्यों लगाते हैं, ऐसा क्यों होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ये काफ़ी बड़ा सवाल है, इसको पढ़ लेना। इसमें एम वन एम टू जो आपका द्रव्यमान दे रखा है, तो यहाँ पर वैसे बड़ा आसान सवाल था लेकिन इसको थोड़ा लेंदी है तो पढ़ लेना इसको। 98 का जो आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी, ठीक है ना, M one upon M two into D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 99 का जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, और वहीं हम बात करें क्वेश्चन नंबर 100 का, इसका जो आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ एक की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। 102 की बात करें तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। क्या हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन 103 की यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं दो समान ताप के बीच कार्य करने वाले उत्क्रमणीय ऊर्जा इंजन की दक्षताएं क्या होंगी, तो इसका जो राइट आंसर 103 का वो हो जाएगा ऑप्शन ए, बराबर होंगी। सरल आवर्त गति में विस्थापन पर गतिज ऊर्जा स्थित ऊर्जा समान होती है, मतलब आपकी जो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी है और जो पोटेंशियल एनर्जी है वो समान कब होंगी, तो इसका जो राइट आंसर 104 का वो हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बच्चा झूले पर झूल रहा है और उसकी जमीन से न्यूनतम अधिकतम ऊंचाई इतनी है, तो बताओ अधिकतम चाल क्या होगी, मतलब ये काइनेटिक और उसका ही सवाल है। तो 105 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका 105 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी पाँच मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड। ओके ठीक है। 106 की बात करें, न्यूमेरिकल है और ये न्यूमेरिकल का आपको आंसर निकालना होगा। मैं बता देता हूँ आंसर क्या है, आंसर की के आधार पर, ठीक है। आप इसको देख लेना, इसके पीडीएफ मैं आपको लास्ट में बता ही दूंगा कहाँ पर आपको मिलेगी, ठीक है। और वैसे यहाँ पर दे रखा है कि इसकी पीडीएफ के लिए आप कहाँ पर करें, टेलीग्राम पर आपको फॉलो करना है, यहाँ पर इसकी कंप्लीट पीडीएफ साथ में आंसर के भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। 107 की बात करें तो 107 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। 108 की बात करें तो यहाँ पर ये भी एक न्यूमेरिकल टाइप में सवाल है और 108 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। एंड 109 की बात करें, मतलब थोड़ा फिजिक्स को आपको ढंग से पढ़ना है, अगर आपको फिजिक्स ढंग से आती है, आपको केमिस्ट्री ठीक ठाक आती है, तो आप यहाँ पर जो है अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। बायोलॉजी का लेवल ठीक था इसलिए बच्चों ने काफ़ी अच्छा स्कोर किया। 109 की यहाँ पर हम बात करें तो ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। बाकी एनसीईआरटी अगर आप पढ़ रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको न्यूमेरिकल भी पढ़ने पड़ेंगे। 10 की बात करें तो इसमें ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। एंड 11 की बात करें तो इसमें ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर 112 की यहाँ पर बात कर लेते हैं, सवाल दे रखा है आपको। 112 की यहाँ पर हम बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। एंड ये ये आपको पता ही है अपना जो प्रतिरोध वाला जो चैप्टर है ट्वेल्थ के अंदर शायद ये चैप्टर है, चैप्टर टू या थ्री है, जो इसमें आप पढ़ते हो जो है सेतु के बारे में वाला जो चैप्टर है वो, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 113 का, क्या हो जाएगा इसका आंसर, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर 114 की यहाँ पर हम बात करें तो ये भी एक न्यूमेरिकल है, मतलब न्यूमेरिकल फिजिक्स में न्यूमेरिकल ही आए हैं, तो 114 का यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, 600 सेंटीमीटर। एंड 115 का यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये विभव मापे के बारे में पूछा गया है, पोटेंशियोमीटर के बारे में, तो राइट आंसर 115 का यहाँ पर ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर 116, इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। 117 की बात करें इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। एंड 118 की बात करें तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। ये बॉयल का नियम है, ये बड़ा आसान था, बॉयल का नियम अगर आपको पता है तो कोई दिक्कत नहीं है। एंड 119 की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन सी इसका एकदम ठीक आंसर होगा। नेक्स्ट हम बात करें, अब देखो ये इजी सवाल है, आपको यूनिट पता होनी चाहिए, पृष्ठ तनाव की, सरफेस टेंशन की आपको पता होनी चाहिए। तो 120 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option D, newton metre square, ठीक है, इनवर्स बोल सकते हैं। द्रव के प्रवाह के आंतरिक प्रतिरोध को क्या कहते हैं, तो यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर 121 की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, श्यानता। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्षा की बूंद गोलाकार आकृति की होती है, ये बड़ा आसान सवाल था और इसको कह, कह सकते हैं कि ये जनरल साइंस का सवाल है। किसका सवाल है, ये आपका जनरल साइंस का सवाल है। तो 122 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पर पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन। एंड 123 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस तरह की त्रुटि, त्रुटि वाला जो क्वेश्चन है आपको पता ही है कि भाई ये आपका जो सॉलिड स्टेट है, जो आपका चैप्टर पहला ही चैप्टर है आपका एनसीईआरटी का ट्वेल्थ क्लास का पहली किताब का पहला चैप्टर है ना, सॉलिड स्टेट, उसी में से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है ना। और इसका जो राइट आंसर है एक सौ चौबीस का, वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए फ्रैंकल त्रुटि। सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल में सोडियम आयन की समन्वय संख्या, ये भी अच्छा क्वेश्चन है और ये भी उसी में से है, तो 125 में आ जाएगा ऑप्शन छः, सॉरी मतलब ऑप्शन सी सिक्स हो जाएगा आंसर। 126 की यहाँ पर हम बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विलियन वाले में से ये। नेक्स्ट, और ये भी विलियन में से 127 वाला कि NaCl की मोल भिन्न क्या होगी। मोल भिन्न अगर आपको निकालना आता है तो बड़ा आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। केमिस्ट्री भी एक मीडियम लेवल की थी, फिजिक्स मुझे थोड़ा लगा कि थोड़ा टफ सवाल थे, बाकी फिजिक्स में भी जिसको अच्छे से आती है कोई दिक्कत नहीं थी। तो 127 की बात करें तो इसमें ऑप्शन ए हो जाएगा। राउल्ट के नियम अनुसार, अब राउल्ट का, हेनरी का, ये सारे नियम हमने पढ़े हैं, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री वाला जो चैप्टर है आपका एनसीईआरटी का, उसमें सब कुछ दे रखा है। तो 128 की अगर हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी हो जाएगा, मतलब पूरा एनसीईआरटी में से आया, कुल मिला के बात ये है। 129 की हम बात करें तो ऑप्शन ए। तो अब इस पेपर को एनालिसिस करके ही आपको तैयारी करनी है, इसलिए पेपर को सॉल्व करवा रहा हूँ। थोड़ा फास्ट इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि मैं लाइव नहीं हूँ और मैं एक वीडियो के रूप में इसको डाल रहा हूँ, इसलिए आप जल्दी से देख लें। टेलीग्राम पर मैं आपको इसकी पीडीएफ उपलब्ध करवा दूंगा, वहां से अच्छे से इसको एनालिसिस कर लेना, ठीक है। आंसर की मैं आपको बता ही रहा हूं यहाँ पर 130 की यहाँ पर हम बात करें तो 130 का जो राइट राइट आंसर है हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन 131 की यहाँ पर हम बात करें, 131 का आंसर क्या होगा, ये आपके केमिस्ट्री का ही सवाल दे रखा है कि अम्लीय सामर्थ्य का क्रम बताना है, तो इसका जो 131 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन और 132 की यहाँ पर बात करें कि निम्नलिखित कथनों में से अणुओं की अनु, अनुनाद संरचनाएं जो हैं वो कौन सा कथन सही नहीं है, सही नहीं है पूछा है, तो 132 में ऑप्शन डी हो जाएगा। 133 की बात करें, एथेन के संतृप्त संरूपण का विषय सही कथन चुने, करेक्ट आपको बताना है। 133 की बात करें ऑप्शन बी हो जाएगा। अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर हम यहाँ पर बात करें 134 की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से सबसे कम अणुभार वाले एल्केन की खोज चतुष्क कार्बन है, तो यहाँ पर टू टू डाई मेथिल प्रोपेन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 135 की बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन 136 की यहाँ पर हम बात करें तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। 137 की यहाँ पर हम बात करें ऑप्शन हो जाएगा सी कि आधुनिक आवर्त सारणी का आवर्त निम्नलिखित में से किसको व्यक्त करता है, क्वांटम संख्या को, क्योंकि वैसे तो आवर्त सारणी आवर्त निम्नलिखित में से किसको व्यक्त करता है, वैसे परमाणु क्रमांक होना चाहिए क्योंकि आधुनिक आवर्त सारणी जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है, बट यहाँ पर इसका जो राइट आंसर था आंसर की के आधार पर वो मुख्य क्वांटम संख्या था। उच्चतम इलेक्ट्रॉन लब्धि ऊर्जा वाला तत्व, तो ये जो है 138 का क्या आंसर होगा, इसका हो जाएगा क्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम इलेक्ट्रॉन लब्धि वाला ऊर्जा तत्व, तो ये क्लोरीन वापस रिपीट हुआ है। एंड क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी। 140 का हो जाएगा यहाँ पर ये डिलीट, ये वाला जो क्वेश्चन है 140 वाला एक क्वेश्चन था जो डिलीट हुआ था और एक क्वेश्चन जो मैंने इसका आंसर नहीं बताया, और दो क्वेश्चन याद रख लेना। 141 का अगर हम बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा। एंड हम बात करते हैं 142 की, इसका जो राइट आंसर है कि मानव शरीर में जैविक क्रिया हेतु पंप, तो पंप तो भाई ये पोटेशियम
यानी सोडियम और पोटेशियम होगा, तो ऑप्शन सी एकदम ठीक है इसका। एंड पूर्णतः वियोजित N H four C L यानी अमोनियम क्लोराइड का वास्तव घनत्व होगा, 143 का यहाँ पर आंसर है option B. Next question 144, B F three की अगर आप बात करें, बी एफ थ्री की यहाँ पर हम बात करें कि अम्लीयता सिद्धांत के आधार पर समझाई जा सकती है, तो राइट आंसर है इसका, राइट आंसर क्या होगा 144 का ऑप्शन बी लुईस के आधार पर, ठीक है ना, और ये लुईस संरचना ही होती है। 145 की यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन सी हो जाएगा कि कोई परिवर्तन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लीटर बफर विलयन में इतना इतना आपका है, तो यहाँ पर आपको बताना इसकी पीएच क्या होगी, तो 146 में ऑप्शन बी 10 हो जाएगी। यदि विलयन का पीएच इतना है तो पीओएच होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा 147 का ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन सा बफर विलयन के रूप में कार्य करता है इन चारों में से, तो 148 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क्या हो जाएगा ऑप्शन सी। एंड किन्हीं दो गैसों के मिश्रण का कुल दाब किसके बराबर होगा, ये हो जाएगा आपके दोनों दाबों, दोनों गैसों के आंशिक दाब के गुणनफल के बराबर। एंड आखिरी क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि आदर्श गैसों के समीकरण पीवी बराबर एनआरटी, तो आर का गणितीय मान यहाँ पर नहीं हो सकता, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी कि 8.314 वायुमंडल मोर इनवर्स और केल्विन इनवर्स। तो ये 150 क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है, 150 क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए हैं। और ये पेपर सॉल्व करवाने का मकसद इतना ही है कि एक आइडिया आपको लग जाए, एक एनालिसिस आपके दिमाग में हो जाए कि भाई बिल्कुल चैप्टर वाइज क्वेश्चन पूछे गए हैं, चैप्टर 1, चैप्टर 2, चैप्टर 3, मतलब इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी, इसके अलावा जो है आपके फिजिक्स में, बायोलॉजी में, सब में मतलब जो है हर चैप्टर से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आपको एनसीईआरटी को चाटना है, बस एनसीईआरटी को आपको घोल के पी जाना है, ये काम आपको करना होगा, ठीक है ना। और आप एनसीईआरटी को कैसे पढ़ें कैसे नहीं पढ़े तो आप बोल दीजिए, मैं वीडियो बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं 2016 का मैं पेपर सॉल्व करवाऊं तो इस वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा जो है 500 प्लस लाइक हो जानी चाहिए। बिल्कुल 500 प्लस लाइक अगर होते हैं तो मैं 2016 का पेपर भी सॉल्व करवा दूंगा, क्योंकि आपको पता है बहुत मेहनत करनी पड़ती है, पूरा पेपर ढूंढना पड़ता है, उसके बाद पूरी आंसर की बतानी पड़ती है, हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तब जाके एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करा पाते हैं, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ जो है सपोर्ट करें और इस सेशन को जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं शेयर करें, लाइक करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करें। lab assistant को कंप्लीट मैं कवर कर रहा हूँ और बहुत जल्दी कोशिश रहा, आपका सपोर्ट रहा तो मैं आपको पढ़ाना भी, वैसे मैंने बीच में स्टार्ट भी किया था, लेकिन आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें। धन्यवाद। इस प्रकार की और वीडियो आती रहेंगी। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।